हेलो फ्रेंड मैं आकास वर्कम तो प्लांट केर गिवर इस लिस्ट में पहला प्लांट है गैलाडिया इनके फ्लावर काफी सारे कलर में आते हैं फ्लावरिंग खतम होने के बाद ये सीड बनाते हैं ये इस प्लांट के सीड हैं एक ही प्लांट पर हमें काफी ज़्यादा सीट मिल जाते हैं इनके सीट को जब भी हार्वेस्ट करें थोड़ा सा ध्यान रखें इनके सीट में काटे भी होते हैं इसके सीट मैं रोड साइड से ही लेकर आया था ये प्लांट मेरे पास काफी सारे कलर में है इस list में दूसरा plant Cosmos, इनके भी flower काफी सारे color में आते हैं, ये भी flowering कदम होने के बाद seed बनाते हैं इसके अलावा आप इस plant को cutting से भी grow कर सकते हैं, cutting का भी काफी अच्छा result एकने को मिलता है ये इस प्लांट के सीड है, देख सकते हैं एक ही फ्लावर से हमें काफी ज़्यादा सीड मिल जाते हैं इस प्लांट को भी आपको अपने गाड़ा में ज़रूर रैट करना चाहिए इस लिस्ट में दीसरा प्लांट है Mexican Petunia इनके भी फ्लावर तीन कलर में आते हैं इस प्लांट को भी आपकर्टिंग से बहुत ही ईजली करो कर सकते हैं बात करें प्राइस की तो ये प्लांट 30-40 रूपीज में नरसी में मिल जाता है इस लिस्ट में अगले प्लांट है बल्बस प्लांट और बल्ब प्लांट में सबसे पहले है स्पाइडा लिली दूसरा है एमरेलिस लिली ये सभी बल्बस प्लांट बहुत ही तेजी से डिवाइड होने वाले प्लांट होते हैं अगर आप इनका एक पर्प लेकर आते हैं तो एक साल के अंदरी ये डिवाइड़ होकर 3 से 4 हो जाते हैं यह है rain lily ये भी बल्प से ग्रोंने वाला plant होता है और बहुत ही तेजी से डिवाइड़ होने वाला plant होता है ये प्लांट आपको नर्सी में 30-40 रुपीज में मिल जाते हैं इस लिस्ट में अगला प्लांट है कैना लिली ये भी ट्यूबर से ग्रो होता है और बहुत ही तेजी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है अगर आप इसका एक प्लांट लेकर आते हैं तो 3-4 मंद में ये पूरे प्लांट को कवर कर लेता है इस लिस्ट में अगला प्लांट है साइप्रस वाइन ये भी बहुत तेजी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है फ्लावरिंग खतम होने के बाद ये सीड बनाता है इनके seed जिस भी pot में गिर जाते हैं ये खुद पखुद ग्रोह जाते है इसे हर साल हमें ग्रोह नहीं करना पड़ता है एक साल आपिसे ग्रोह कर लीजिए next season में ये खुद पखुद ग्रोह होता है इनके biflower 3-4 color में आते हैं और ये इनके seed है फ्लारिंग खतम होने के बाद ही यह सीर बनाता है यही सीर जिस भी पॉर्ट में गिरते हैं प्लांट ग्रोव हो जाता है इस लिश्ट में अगला प्लांट है टिकूमा यह भी बहुत ही इसली ग्रोवने वाला प्लांट होता है इसे अप कर्टिंग से भी ग्रो कर सकते हैं इसके अलावा फ्लावरिंग खतम होने के बाद यह seed भी बनाता है उससे यह plant बहुत ही easily grow हो जाता है मेरा यह plant seed से ही grow हुआ plant है और seed से grow हुए plant में एक साल के अंधर ही flowering भी आना start कर देता है यह इस plant के seed हैं यह seed जिस भी pot में गिरते हैं यह plant grow हो जाता है इस list में अगला plant है पर्सलीन और पोर्चुला का यह summer का best flowering plant होता है hanging basket में बहुत ही सुन्दा लगता है और बहुत ही easily grow होने वाला plant होता है यह flower काफी सारे color में आते हैं flower देखने में बहुत ही सुन्दा रगते हैं यह plant आपको नर्सी में 20 रुपए में easily मिल जाते हैं इस list में अगला plant है विनका का plant यह देशी विनका है और देशी विनका बहुत ही hard होता है लगबग पूरे साल blooming करने वाला होता है इसे grow काना भी काफी easy होता है आप इसे cutting से भी grow कर सकते हैं इसके अलावा flowering खतम होने के बाद यह भी seed बनाता है देख सकते हैं मेरे जिस भी pot में इसके seed गिरते हैं plant grow हो जाते हैं देख सकते हैं इस एक ही pot में 5-6 plant लगे हुए हैं इस list में अगला plant है हर सिंकार यह भी बहुत easily grow होने वाला plant होता है यह plant मेरा seed से grow हुआ यह plant है flowering खतम होने के पाद यह plant भी seed बनाता है इसके भी seed जिस भी pot में किरते हैं यह plant खुद बखुद grow हो जाता है इसके seed मैं roadside से लेकर आया था हमारे यहां हर सिंकार के plant roadside पर काफी लगे हुए होते हैं अगर आप चाहें तो इसका plant भी ला सकते हैं जिस भी roadside में आपको यह plant दिखे आप उस plant के नीचे चिक करिए काफी सारे baby plant लगे हुए होते हैं इस list में अगला plant है 4 o'clock यह भी बहुत ही easily grow होने वाला plant होता है काफी सारे color में आते हैं मेरे garden में यह दो color में हैं लेकिन कभी कबार mix होकर 3-4 color भी बन जाते हैं यह इस plant के seed हैं इनके भी seed जिस भी pot में गिरते हैं यह plant खुद बग खुद grow जाता है और थोड़े दिन बाद flowering भी कनह स्टार कर देता है यह भी tuber से grow होने वाला plant होता है देख सकते हैं यह plant भी देखने में काफी सुन्दा लगता है इनके flower शाम को खिलते हैं इसलिए इसे 4 o'clock कहते हैं इस plant को भी आप cutting से grow कर सकते हैं लेकिन cutting आप जब भी लें थोड़ी मोटी लें इस लिस्ट में अगला plant है sunflower यह भी summer का खुबसूरत flowering plant होता है flowering खता होने के बाद यह भी seed बनाता है यह single petal और multi petal में भी आते हैं देख सकते हैं flower देखने में बहुत ही सुन्दा लगते हैं इस लिस्ट में अगला plant है morning glory morning glory भी काफी सारी varieties और color में आते हैं इनके flower morning में किलते हैं इसलिए इसे morning glory करते हैं यह भी seed से बहुत easily grow होने वाला plant होता है flowering खतम होने के बाद यह plant भी seed बनाता है इस लिस्ट में अगला plant है अप्राजिता ये भी बहुत एजली ग्रोहने वाला प्लांट होता है फ्लावरिंग खतम होने के बाद ये प्लांट भी सीर बनाता है और इसके भी सीर जिस भी पॉर्ट में गिर जाते हैं प्लांट खुद बखुद ग्रोह जाता है मेरी भी काफी सारे पॉर्ट में इनके प्लांट लगे हुए है इस लिस्ट में अगला प्लांट है करियर का प्लांट देख सकते हैं फ्लावर देखने में बहुत ही सुन्दा लगते हैं फ्लावर काफी सारे कलर में आते हैं मेरे गार्डन में भी ये तीन कलर में है गोट में गिरते हैं यह प्लांट कुदबाख कुदग्रो ओजाता है इस लिस्ट में अगला प्लांट है जीनिया देख सकते हैं फ्लावर काफी सारे color में आते हैं फ्लावर देखने में सुंदा लगते हैं सीप्लार को भी cutting से इसली ग्रो हो जाता है फ्लारिंग खतम होने के बाद सीड बनता है इसके भी सीड मैं रोर साइसे ही लेकर आया था मेरे गार्डन में भी एक कचनार का प्लांट लगा हुआ है फिलाल अभी काफी छोटा है इस लिस्ट में आकरी प्लांट है चमपा चमपा की कोई भी वेराइटी हो वो कटिंग से बहुत इसली ग्रो हो जाती है चमपा प्लांट को आप इस टाइम भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं क्योंकि कभी कबार हम लोग बारिस में ग्रो करते हैं चाहे वो कचनार हो हरसिंगार हो टिकोमा हो ऐसे प्लांट को सीर से ग्रो करना बहुत ही इसी होता है और तो और ये प्लांट फ्लावरिंग भी लगबग एक साल में स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि ऐसे प्लांट मैंने 20 से ही ग्रो किये हैं और मेरे सभी प्लांट पर में चैंग को सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए हैपी गारने